बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my kitchen. और आज हम बना रहे हैं बहुत ज़बरदस्त किस्म के kadhi pakora की Recipe. उसके लिए मैंने हाफ़ के जी दही लिया, दही को अच्छे से मैंने बीट कर लिया हुआ, बिल्कुल बीट करके रखा हुआ है ये इस तरह। और उसके साथ ही अब हम इसमें डाल रहे हैं एक भर के कटोरी बेसन की। बेसन को छान के रखा हुआ था, यानी ये छाना हुआ बेसन है जो मैंने दही के अंदर डाल दिया है। और अच्छे से हम लोग चम्मच चलाएंगे ताकि इसको बिल्कुल एक ग्रेवी फॉर्म में बना लें, इसमें गुठलियाँ ना रहें। ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है ग्रेवी और हम इसे छोड़ देते हैं। और अब मैं साथ ही ले लेती हूँ एक अदद पैन और उसके अंदर डाल दिया मैंने तकरीबन आधा कप ऑयल और साथ ही डाल देंगे एक अदद चॉप किया हुआ प्याज। अच्छे से प्याज को लाइट किस्म का ब्राउन करना है। और साथ ही मैंने डाल दिया अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। ये तीनों चीज़ों का पेस्ट बना लिया ताकि ये ऊपर से नज़र ना आए। अच्छे से हम लोगों ने इसकी पहले ग्रेवी रेडी करनी है। साथ ही डाल दिए एक अदद चॉप किया हुआ टमाटर। फिर से सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम लोग। और अब हम इसमें डाल रहे हैं स्पाइसेस। सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे, वो भी एक चम्मच। और स्पाइसेस में सबसे पहले मैंने डाला है एक चम्मच भर के ज़ीरा और मैंने एक चम्मच हाफ़ चम्मच सॉरी गरम मसाला इसके अंदर डाला है और हाफ़ चम्मच मैंने इसमें पिसा हुआ धनिया पाउडर डाला है और हाफ़ चम्मच इसमें मैंने ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। और अब हम डालेंगे तकरीबन एक हाफ़ चम्मच इसमें हल्दी डाल दी है और साथ ही अब इसमें डाल देंगे हम लोग नमक, हम लोग एक चम्मच भर के सुरख मिर्च और सब मसालों को अच्छे से हम लोग मिक्सिंग कर लेंगे। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक चम, एक कप भर के पानी ताकि स्पाइसेस हमारे अच्छे से इसमें कुक हो जाएं इस पानी में। और साथ ही हम इसके अंदर डाल दिया है मैंने ग्रेवी जो दही और बेसन की बनाई थी वो इसके अंदर डाल दी है। और अब इसे हम लोग स्लो फ्लेम पे तकरीबन आधे घंटे के लिए पकाएंगे, जब तक ये अच्छे से कढ़ी रेडी नहीं हो जाती हम लोग इसको स्लो फ्लेम पे पकाते रहेंगे। और साथ ही मैंने ये चॉप किए हुए आलू लिए हैं और इसके साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे तकरीबन दो से तीन सब्ज़ मिर्चें चॉप की हुई और साथ ही डालेंगे प्याज चॉप किया हुआ।
और अब डाल देंगे हम लोग इसके अंदर सूखी धुली हुई मेथी। ये मेथी को ड्राई करके रखा हुआ था, वो भी धोकर इसके अंदर डाल दिया और साथ ही एक चम्मच भर के ज़ीरा डाल दिया और एक चम्मच मैंने इसके अंदर सुरख मिर्च डाली है और नमक हाफ़ टी स्पून आप अपने जायके के हिसाब से इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हम इसमें डाल दिया है एक कप भर के बेसन। अच्छे से चम्मच के साथ पहले इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और अब ये थोड़ा सा पानी डाल के इसको मज़ीद हम लोग मिक्सिंग कर लेंगे। और ये एक पैन लिया है, उसके मैंने डीप फ्राई करने के लिए ऑयल डाल दिया है। और ये मैंने जो आलू के पकौड़े बनाने हैं कढ़ी के लिए वो इसको अंदर डाल दिए हैं। और चूल्हे का फ्लेम हम लोगों ने बिल्कुल स्लो रखा हुआ है। पकौड़े एक साइड से बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुके हैं। अब इसकी दूसरी साइड को हम बदल लेते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह पकौड़े बहुत ज़बरदस्त किस्म के रेडी हो चुके हैं। और अब हम इसे निकाल लेते हैं। और ये दूसरी साइड पे हमारी जो कढ़ी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है और काफ़ी अच्छे से ये पक चुकी है। आधा घंटा हो चुका था इसके पकते हुए, तो बहुत ज़बरदस्त किस्म की इसमें खुशबू आ रही है। और अब हम लोग इसमें क्या करते हैं, हम लोगों ने जो पकौड़े बनाए हैं वो इस कढ़ी के अंदर डाल देते हैं। और ये हम लोग अब इसमें डालने लगे हैं पकौड़े। और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म के हमारी kadhi pakora रेडी हो चुके हैं। अब इसे सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं हम लोग। और फिर सर्विंग बोल में निकालने के बाद हम इस पर लगाएंगे प्याज ज़ीरे का एक ज़बरदस्त किस्म का तड़का। ये देखिए ज़बरदस्त किस्म कढ़ी रेडी हो चुकी है। और अब हम इसमें डालने लगे हैं प्याज और ज़ीरे का ज़बरदस्त किस्म का तड़का, जिससे इसकी खुशबू और इसका मज़ा दोबाला हो जाएगा। अगर आपको कढ़ी पकौड़े की Recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए से सब्सक्राइब।